इस विरोध प्रदर्शन के दौरान, कॉंग्रेस पार्टी के लोगों ने सड़क पर जूस बेचा आपको बता देंगी कॉंग्रेस पार्टी के लोगों का मोधी सरकार के उपर आरोफ लगाए गया है कि जब से ये देश की सत्ता सम्हाले हैं तब से मोधी ने कहा था कि हम हर साल दो करोड लोगों को रोजकार देंगे रोजगार तो नहीं दिया बल्कि युवाओ को पकोड़ा बेचने की सलादे डाली गर्मियों में पकोड़े तो बिकेंगे नहीं इसलिए गर्ने का जूस बेचकर अपना विरोज जता रहे हैं और इसके लिए एक अप्रेल से बढ़िया दिन और क्या हो सकता है क्योंकि एक अप्रेल मुर्ख दिवस होता है और मोधी सरकार के जुमले देश की जनता को मुर्ख बना रहे हैं